विक्रम और बेताल अब आठवे पड़ाव पर पहुँचते हैं वहाँ पहुचकर बेताल ने विक्रम से आठवे पहिली पूछी आएए अगली पहिली को देखें आठवी पहिली चित्रत घन एक चित्रकार के पास पेंट के दो डिब्बे हैं एक नीला और एक लाल उसके पास लकडी के काफी सारे घन हैं और सभी एक ही आकार के हैं चित्रकार ने प्रत्येक फलक को ठोस लाल या ठोस नीला बना कर घनों को रंगने का निर्णे लिया उधारण के लिए वह एक घं को पूरे लाल रंग में रंग सकता है अगला वाला पूरा नीला हो सकता है तीसरा वाला जिसका सिर्फ एक फलक लाल और बाकी नीला और ऐसे ही बाकी घं अलग-अलग तरीके से बस फर्क यह है कि कोई भी दो घन एक जैसे नहीं होने चाहिए दो घन एक जैसे तब माने जाते हैं जब एक घन के सभी फलक, दूसरे घन के सभी फलक से मेल खाते हो चित्रकार कितने घनों को इस प्रकार रंग सकता है कि प्रत्य घन एक दूसरे से भिन हो बेताल को पूरा भरोसा था कि विक्रम इस पहेली का सही जवाब नहीं दे पाएगा लेकिन विक्रम को अपने उपर पूरा भरोसा था और वह उत्तर समझाने लगा उसने कहा आईए पहले घन को पूरा लाल और अगले पर पूरा नीला रंग करते हैं अब मान लीजिए कि चित्रकार लाल रंग चुन कर एक बार में एक फलक को रंगना शुरू कर देता है इसलिए तीसरे घन का एक फलक लाल रंग में होगा और बाकी के पांच फलक नीले रंग में होंगे अब यदि वह लाल रंग से रंगे हुए फलकों की संख्या एक से बढ़ा देता है तो इस घन के दो लाल फलक और चार नीले फलक होंगे लेकिन इसको करने के भी दो तरीके हो सकते हैं तो उसके पास दो घन होंगे जिन में दो लाल फलक और चार नीले फलक होंगे इसके बाद लाल रंग से रंगे हुए फलकों की संख्या को बढ़ा दें इस घंगे तीन लाल फलक और तीन नीले फलक होंगे इसे फिर से दो तरीकों से किया जा सकता है इस प्रकार उसके पास फिर से ऐसे दो घंगे अब लाल रंके फलकों की संख्या को एक से और बढ़ा दें उसके पास ऐसे दो घन होंगे जिसमें चार लाल फलक और दो नीले फलक होंगे अंत में लाल रंके फलकों की संख्या को एक से और बढ़ाते हुए उसके पास पांच लाल फलक और एक निले फलक वाला केवल एक और घन होगा यदि हम इन सभी संभावित घनों को जोड़ दें तो हमें कुल दस अलग तरहे के घन प्राप्त होंगे बेताल हैरान रह गया कि विक्रम ने सवाल का सही जवाब दिया विक्रम मुस्कुराया और वह हरिश्चंद्र गड़ की अपनी यात्रा पर आगे बढ़ गए